Hello and welcome back to Jobs Adda. मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको कंप्यूटर पढ़ा रहा था और अगर आपने कल वाला लेक्चर अच्छे से पढ़ा हो तो आप ज़रा स्क्रीन पे देखिए। कल मैंने आपको पढ़ाया, इंट्रोडक्शन दी थी कि सिस्टम बस क्या होती है, सिर्फ इंट्रोडक्शन, अभी पढ़ाया नहीं था। <clears throat> फिर मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको ये थोड़ा बूस्टअप करने के लिए ये क्वेश्चन भी आपको पढ़ा दिया और आखिर में मैंने आपके सामने ये कुछ ये भी पढ़ा दिया था हल्का सा, और ये क्वेश्चन भी कर दिया था। आज मुझे आपको <coughs> कंप्यूटर के बारे में पढ़ाना है। तो देखो, आप नोटबुक निकालो और मेरे साथ लिखो। कंप्यूटर को हम, कंप्यूटर को कौन सा कलर अच्छा दिखेगा यहां पे, रेड, येलो, ब्लैक। एक मिनट मुझे देखने दो कलर कौन सा अच्छा आपको लगेगा, क्योंकि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा ना यहाँ पे, सभी अच्छे हैं जी। देखो मेरे प्यारे बच्चों, कॉपी निकालो और नोटबुक पे लिखो, कंप्यूटर को हम दो मेजर हिस्सों में डिवाइड करेंगे। जितने भी कंप्यूटर के हिस्से हैं, नंबर वन, नंबर वन आ गया टेंजिबल कंपोनेंट, नंबर वन आ गया टेंजिबल कंपोनेंट, और नंबर सेकंड आ गया intangible component. Number one tangible component और नंबर दो इनटेंजिबल कंपोनेंट। टेंजिबल कंपोनेंट का मतलब है यहां पे कंप्यूटर का हार्डवेयर, और इनटेंजिबल का मतलब है कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर। अभी आप मेरे साथ सिर्फ लिखिए, मेरे पे भरोसा कीजिए, मैं हर चीज आपको बेहतरीन अंदाज में समझाऊंगा। नंबर वन टेंजिबल कंपोनेंट और नंबर दो इनटेंजिबल कंपोनेंट। अब मेरे प्यारे बच्चों, जो टेंजिबल कंपोनेंट है यानी कि हार्डवेयर, हार्डवेयर को हम फर्दर डिवाइड करते हैं चार हिस्सों में। हार्डवेयर को हम डिवाइड करते हैं चार हिस्सों में, आई पी ओ एस। ये शायद आपको दिख ना रहा हो, ये I P O S. I का मतलब हो गया, आई का मतलब हो गया इनपुट डिवाइसेस, पी का मतलब हो गया प्रोसेसिंग डिवाइसेस, ओ का मतलब हो गया आउटपुट डिवाइसेस और एस का मतलब हो गया storage devices. I P O S, input, processing, output और स्टोरेज। <clears throat> ठीक है। उसके बाद इनटेंजिबल कंपोनेंट को हम, यानी कि सॉफ्टवेयर को हम दो मेजर हिस्सों में डिवाइड करेंगे। नंबर वन, नंबर वन यहां पे मैं लिखूंगा सिस्टम, <clears throat> नंबर वन में यहां पे लिखूंगा सिस्टम सॉफ्टवेयर और नंबर सेकंड पे लिखूंगा यहां पे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब मेरे प्यारे बच्चों, सिस्टम सॉफ्टवेयर में हम पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे ओ एस। आप खुद फुल फॉर्म लिख लीजिएगा। ओ एस मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम। सिस्टम सॉफ्टवेयर में हम पढ़ेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम। सिस्टम सॉफ्टवेयर में हम पढ़ेंगे लैंग्वेज ट्रांसलेटर, ऑपरेटिंग सिस्टम, और हम पढ़ेंगे लैंग्वेज ट्रांसलेटर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में हम पढ़ेंगे M S office, M S office, फिर इसके अंदर आएगा M S Excel, M S PowerPoint, ये सब चीजें आएंगी। अब मैं साइड हो रहा हूं। जो मैंने स्क्रीन पे लिखा है आप इसको ditto as it is copy कर लो, एक मिनट, अच्छा ये जरा इमेज है ना। तो मेरे प्यारे बच्चों आप इसको ditto as it is copy कर लो, ठीक है, कॉपी कर लिया। तो शायद आपको थोड़ा बोर लग रहा हो, मगर <coughs> ये धीरे-धीरे हम बड़ी बेहतरीन चीजें पढ़ने वाले हैं। तो आपने ये लिख दिया कंप्यूटर में, नंबर वन हम कंप्यूटर में पढ़ेंगे टेंजिबल कंपोनेंट। टेंजिबल वो वाला हिस्सा होता है जिसको हम टच कर सकते हैं, इनटेंजिबल वो वाला हिस्सा होता है जिसको हम टच नहीं कर सकते, यानी कि सॉफ्टवेयर कंपोनेंट। फिर हमने यहां पे लिख दिया I P O S. I का मतलब इनपुट, पी का मतलब प्रोसेसिंग, ओ का मतलब आउटपुट और एस का मतलब स्टोरेज। फिर मेरे प्यारे बच्चों इनटेंजिबल कंपोनेंट में हम पढ़ रहे हैं, पढ़ेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर और हम पढ़ेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर में हम पढ़ेंगे, यहां पे हम पढ़ेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम और यहां हम पढ़ेंगे लैंग्वेज ट्रांसलेटर, यहां हम पढ़ेंगे एमएस ऑफिस। ठीक है, इतना हो गया, हुआ कि नहीं? अब आगे चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट ये लिख दिया ना। आगे मेरे प्यारे बच्चों, अब ये इतना लेंथी है कि आपको पता है मैं जरा कंफ्यूज हूं, मैं ये सोच में हूं कि किस चीज को कितना इलेबोरेट करूं, ये ना हो मैं इतना ज्यादा इलेबोरेट कर दूं कि आपकी समझ से बाहर हो जाए। तो मेरा मकसद रहेगा कंटेंट को कम रखना, क्रिस्प रखना, ताकि आप कम कंटेंट पढ़ के प्रैक्टिस एमसीक्यू ज्यादा निकाल पाएं। और हर टीचर की यही सोच होनी चाहिए यहां पे। देखो जी आगे चलते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको दो बातें अभी बताई हैं। नंबर वन, मैंने आपको ये पढ़ा दिया, ये नाम सुना दिया, सॉफ्टवेयर क्या होता है, और मैंने आपको ये भी बता दिया, आ, सॉरी बताया नहीं, सुनाया कि हार्डवेयर क्या होता है। दो नाम अभी हमने सुने, नंबर वन सॉफ्टवेयर और नंबर सेकंड हार्डवेयर। तो मेरे प्यारे बच्चों देखो ये वेयर नाम का क्या मतलब है। कंप्यूटर में ये जो हम वेयर लिखते हैं, ये वेयर का क्या मतलब होता है।
तो जब भी कंप्यूटर में वेयर टर्म आ जाए, क्या जब भी कंप्यूटर में वेयर टर्म आ जाए तो इसका 80% मतलब होता है कि ये किसी प्रोग्राम की बात हो रही है। अब प्रोग्राम क्या होता है अभी मैं इस पे आऊंगा। 80% मतलब होता है कि ये किसी प्रोग्राम की बात हो रही है, और 20% का मतलब होता है ये कोई सॉफ्टवेयर है। ठीक है जनाब, जब भी कंप्यूटर में वेयर नाम आए, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, तो वेयर में 80% का मतलब होता है ये प्रोग्राम की बात हो रही है। अब आप ये सोचेंगे मास्टर जी ये प्रोग्राम क्या होता है, तो देखो जनाब मेरे प्यारे बच्चों, कंप्यूटर में group of instructions, group of instructions is known as program. ढेर सारी इंस्ट्रक्शंस जुड़ती हैं, कमांड जुड़ती हैं तो बनता है प्रोग्राम, और ढेर सारे प्रोग्राम जुड़ते हैं तो बनता है सॉफ्टवेयर। ठीक है, अब मैं आपको कुछ एक प्रोग्राम्स की एग्जांपल बताता हूं। देखो जी, यहां लिखने लगा हूं, आपने नाम सुना होगा, आपने नाम सुना होगा फर्मवेयर, नाम सुना होगा, आपने नाम सुना होगा नागवेयर, आपने है ना नाम सुने हैं ना, आपने नाम सुना होगा मालवेयर, फर्मवेयर, नागवेयर, मालवेयर, आपने नाम सुना होगा फ्रीवेयर, आपने नाम सुना होगा स्पाईवेयर। ये सारे जो मैंने नाम लिखे हैं आपके सामने ये प्रोग्राम्स हैं। थोड़ी थोड़ी रोशनी डालूंगा इन पे, पढ़ाऊंगा मगर बाद में। फर्मवेयर ऐसा प्रोग्राम जो पहले से ही प्री डिफाइंड हो, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के कॉम्बिनेशन के प्रोग्राम को बोलते हैं फर्मवेयर। ठीक है, उसके बाद आपने नाम सुना होगा नागवेयर। कुछ ऐसे प्रोग्राम होते हैं या ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो मार्केट में पहले ट्रायल अवेलेबल होता है, बाद में वो ट्रायल एक्सपायर होके हमें नया खरीदना पड़ता है, ऐसे प्रोग्राम को बोलते हैं नागवेयर। फिर जब मैं आपको कंप्यूटर वायरस पढ़ाऊंगा तब मैं आपको पढ़ाऊंगा मालवेयर, मैलिशियस प्रोग्राम। फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा फ्रीवेयर। फ्रीवेयर मतलब ऐसे प्रोग्राम जो फ्रीली अवेलेबल हो मार्केट में। और स्पाईवेयर, स्पाईवेयर ऐसे प्रोग्राम जो जासूसी करने के लिए बनाए जाते हो।
ठीक है, तो ये हमने ये पढ़ना है, मगर यहां पे सिर्फ मैंने एक वेयर टर्म लिया, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, मैंने वेयर टर्म पे थोड़ी सी रोशनी डाली। ठीक है, अब हम एक एक करके इन चीजों को पढ़ेंगे। आपके सामने ये जो है इसको आपने ध्यान में रखना है, ये है इनपुट डिवाइसेस। तो मेरे प्यारे बच्चों, अभी मैं आपको इनपुट डिवाइसेस पढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद मैं आपको पूरी की पूरी प्रोसेसिंग डिवाइसेस पढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद हम लोग पूरा का पूरा आउटपुट डिवाइसेस पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम पूरी की पूरी स्टोरेज डिवाइसेस। मैंने यूट्यूब पे पहले लेक्चर डाले हैं स्टोरेज डिवाइसेस के, यानी कि मेमोरी। वो जो टॉपिक मैंने यूट्यूब पे पढ़ाया ना पिछले तीन चार लेक्चर्स में, वो वाला ये लेक्चर है, ये स्टोरेज। ये मैं उसी वीडियो को मर्ज करके जब मैं ये पढ़ा दूंगा, ये पढ़ा दूंगा, ये पढ़ा दूंगा, और जब ये पढ़ाने की बारी आएगी मैं उन्हीं वीडियो को मर्ज करके यहां पे डालूंगा, फिर बाद में हम प्रैक्टिस करेंगे। फिर उसके बाद जब हम ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे तो हम ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ेंगे। उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों हम कंप्यूटर की लैंग्वेजेस पढ़ेंगे और बाद में लैंग्वेज ट्रांसलेटर पढ़ेंगे। फिर यहां पे हम एमएस ऑफिस पढ़ेंगे और ऑफिस के अंदर कुछ कंपोनेंट हैं, एमएस एक्सेल, पावर पॉइंट, ये सब हम वहां पे पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए मैं उम्मीद करता हूं कि जो मैंने स्क्रीन पे अभी लिखा है ये आपको समझ भी आ गया और आपने लिख भी दिया। अब आप हेडिंग डालो इनपुट डिवाइसेस, हेडिंग डालो इनपुट डिवाइसेस। इनपुट डिवाइसेस में मेरे प्यारे बच्चों कौन कौन सी इनपुट डिवाइसेस हैं? नंबर वन कीबोर्ड, कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। नंबर दो माउस, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है। नंबर तीन टच स्क्रीन, टच स्क्रीन भी इनपुट डिवाइस है। OCR, OMR, MICR, BCR, QR, joystick, stylus, ऐसे लिखो, बस पूछना नहीं क्या क्या होता है, वो सारी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप खाली नाम लिखिए, नोट्स बनाइए। बायोमेट्रिक क्या होता है हम पढ़ाएंगे। स्कैनर इनपुट डिवाइस है, वेबकैम इनपुट डिवाइस है, ट्रैक बॉल इनपुट डिवाइस है, लाइट पेन इनपुट डिवाइस है, माइक्रोफोन इनपुट डिवाइस है, कार्ड रीडर इनपुट डिवाइस है, किम बॉल टैग रीडर, ये सारे के सारे इनपुट डिवाइसेस हैं।
ठीक है जनाब, दिख रहे हैं ना? अगर आपको दिख नहीं रहा तो आप प्लीज वीडियो की क्वालिटी बढ़ाओ और उसमें ये देखो, ये सारी हैं जी इनपुट डिवाइसेस। ठीक है, एक बार मैं यहां पे, अच्छा ये लिख दिया ना, ये है कंप्यूटर की इनपुट डिवाइसेस। तो मैं यहां पे एक पेज ऐड करता हूं। देखो ये है, ये, ये है, थोड़ा और बेहतरीन अंदाज में बताने लगा हूं। देखो, देखो यहां जब हम कंप्यूटर को डेटा फीड करते हैं तो हम कंप्यूटर को डेटा फीड करते हैं इनपुट यूनिट से, यानी कि कंप्यूटर को हमने बोल दिया टू प्लस टू करके बताओ, तो ये होगा जनाब कंप्यूटर में डेटा आएगा। कंप्यूटर के अंदर कुछ छोटे-छोटे कंपोनेंट लगे हुए हैं। क्या-क्या कंपोनेंट लगे हुए हैं? कंप्यूटर के अंदर लगा हुआ है सीयू कंट्रोल यूनिट, कंप्यूटर के अंदर लगा है एमयू मेमोरी यूनिट, और कंप्यूटर के अंदर लगा है एएलयू। इन सब को मिला के बोलते हैं सीपीयू। फिर इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों कंप्यूटर हमें आउटपुट देगा और इसको हम बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे आउटपुट यूनिट। तो हमने कंप्यूटर को मैसेज दिया, कंप्यूटर उस पर काम करेगा और कंप्यूटर हमें आउटपुट देगा। ये सारे जो काम हो रहे हैं यहां पे कंप्यूटर में, इनमें हम सबसे पहले इनपुट यूनिट जो मैं आपको अभी-अभी पढ़ाने लगा हूं, इनमें मेरे प्यारे बच्चों हम पढ़ेंगे दूसरे नंबर पे सीपीयू यानी कि अब मेमोरी यूनिट, और हम पढ़ेंगे आउटपुट यूनिट। ये अभी हम कुछ दिनों तक ऐसे पढ़ते जाएंगे। ये भी एक ब्लॉक डायग्राम बनाओ और इसके बाद आप ये इनपुट डिवाइसेस लिखो और अब एक एक इनपुट डिवाइस हम पढ़ेंगे। क्या ये आपके सामने आप दिमाग में विजुअलाइज जरूर करिएगा। एक बार फिर से यहां ले चलता हूं, मैं आपको ये पढ़ा रहा हूं टेंजिबल यानी कि हार्डवेयर में इनपुट डिवाइसेस। फिर मैंने आपको वेयर क्या होता है ये बता दिया। फिर यानी कि मैं आपको ये पढ़ा रहा हूं कि इस कंप्यूटर में जो हम इनपुट कंट्रोल देते हैं उसको बोलते हैं इनपुट यूनिट। अभी हम ये पढ़ रहे हैं, इसमें हम पढ़ रहे हैं सबसे पहली डिवाइस। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कीबोर्ड के बारे में, आखिर कीबोर्ड क्या होता है।
चलिए, अब ये स्क्रीन आपके सामने है, आप हेडिंग डालो कीबोर्ड और लिखो कीबोर्ड के बारे में पॉइंट नंबर वन। क्या? Keyboard is invented by Christopher Latham Sholes. Keyboard को किसने इन्वेंट किया? Christopher Latham Sholes. Keyboard में पॉइंट नंबर टू, कम से कम कितने बटन होने चाहिए? कीबोर्ड में कम से कम 78 बटन होने चाहिए। मैक्सिमम की कोई हद नहीं है, किसी कीबोर्ड में 105 हैं, 110 हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। मगर अगर पेपर में यह पूछा गया कि स्टैंडर्ड कीबोर्ड, स्टैंडर्ड कीबोर्ड में कितने बटन होते हैं, तो स्टैंडर्ड कीबोर्ड में दो आंसर आएगा। नंबर वन, स्टैंडर्ड कीबोर्ड में दो आंसर आएंगे। नंबर वन, 101 बटन भी होते हैं और 104 बटन भी होते हैं। कभी कभार पेपर में आएगा स्टैंडर्ड कीबोर्ड में कितनी कीज होते हैं, तो एक बार आंसर था 101, मगर ज्यादातर ज्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी 104 को। कंप्यूटर में कम से कम कितने बटन हो सकते हैं, कितनी कीज हो सकती हैं? 101। मैक्सिमम कहीं भी हो सकते हैं, मगर स्टैंडर्ड कीबोर्ड में 101 या 104, और इन दोनों में ज्यादा प्रेफरेंस 104 होती है। ठीक है, उसके बाद, उसके बाद जब हम कंप्यूटर खरीदेंगे, जब हम कंप्यूटर खरीदेंगे तो कंप्यूटर का लेआउट क्या होता है? लेआउट यानी कि कीबोर्ड का लेआउट क्या होता है? तो कीबोर्ड के मेरे प्यारे बच्चों एक लेआउट होता है D V O R A C, Dvorak. एक लेआउट होता है Z E R T Y. एक लेआउट होता है Q W E R T Y. देखो यहां पे, यहां पे बटन लिखे हैं, यहां पे देखो Q W E R T Y. तो जो इंडिया में कीबोर्ड यूज होता है वो होता है क्वर्टी लेआउट का। ठीक है, बताओ जी कौन से लेआउट का कीबोर्ड इंडिया में यूज होता है? क्वर्टी लेआउट का। इतना पता चल गया। उसके बाद अगर हम बात करें कीबोर्ड पे, तो मैं यहीं लिखने लगा हूं, कीबोर्ड में कौन-कौन सी टाइप्स ऑफ कीज होती हैं। ठीक है जनाब, टाइप्स ऑफ कीज। तो हमारे कीबोर्ड में ढेर सारी टाइप्स ऑफ कीज होती हैं, उनमें क्या-क्या होती हैं? नंबर वन, मैं यहां नंबरिंग डालने लगा हूं। Number one numeric keys, number one numeric keys. अब नुमरिक कीज, नुमरिक कीज का आपको मतलब पता है? जी, ये वाली कौन सी, यहां आएगा zero one two three four से लेके nine. Number two alphabetic keys, alphabetic keys. जो मैं आपको ये पढ़ा रहा हूं, ये अगर आपको आता भी है आप तब भी प्लीज नोट्स बनाइएगा, क्योंकि जब मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा तब आपको एमसीक्यूज का बड़ा मजा आएगा करने में, क्योंकि आप लिख रहे हैं ना, इसलिए। न्यूमरिक कीज, अल्फाबेटिक कीज, तीसरा फंक्शन कीज, तीसरे नंबर पे फंक्शन कीज। अब फंक्शन कीज कौन कौन सी होती हैं? एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक जो बटन होते हैं इनको बोलते हैं फंक्शन कीज। ये F one, F two, F three करते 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 एफ ट्वेल्व तक। <clears throat> इनका हम रोल, फंक्शन क्या क्या होता है सारा पढ़ेंगे। लिख दिया। इसके बाद आगे लिखो, अब यहां पे जगह नहीं है तो मैं अगली स्लाइड लेने लगा हूं। यहां पे आगे लिखो आप, आगे लिखो modifier keys, modifier keys. Modifier keys वो वाले बटन होते हैं जो इकलौते काम नहीं करते, ये काम करते हैं पेयर में। तो मॉडिफायर कीज के बारे में लिखो, दे ऑपरेट कैसे, in pairs, they operate in pairs. Example, जब भी आप कंट्रोल का बटन दबाएंगे अकेला काम नहीं करेगा, कंट्रोल के साथ कुछ दबाना पड़ेगा। तो कंट्रोल, नंबर दो अल्ट, शिफ्ट और फंक्शन, ये चार हैं, ये चार हैं हमारे यहां पे मॉडिफायर कीज क्या होते हैं? मॉडिफायर कीज वो वाले बटन, वो कीज जो इकलौते में काम नहीं करते हैं, दे वर्क इन पेयर्स, ऐसे बटनों को बोलते हैं मॉडिफायर्स। ठीक है, पीछे चलता हूं, मैंने आपको लिखा दिया एक दो तीन। अब ये हो गया, ये हो, ये हो गया चार, सॉरी सॉरी, ठीक है, अच्छा ये हो गया जी चार। पांचवें नंबर पे, अच्छा पांचवें नंबर पे ये हो गया मॉडिफायर कीज। इसके अलावा और आती हैं टॉगल कीज। टॉगल कीज वो वाले बटन जो एक बार दबाने से कीबोर्ड का पूरा लेआउट ही बदल दे। जैसे आपने नाम सुना है टॉगल कीज में, आपने नाम सुना है शिफ्ट, ना सॉरी, आपने नाम सुना है कैप्स लॉक। अगर आप एक बार कैप्स लॉक दबाओ, पूरी की पूरी एबीसी या तो कैपिटल में बन जाती है या पूरी की पूरी एबीसी स्मॉल में बन जाती है। तो नंबर वन आ गया जी कैप्स लॉक। नंबर दो नम लॉक। नम लॉक भी आपको पता है, जब हम एक बार नम लॉक का बटन दबाएं तो पूरी की पूरी एबीसी या तो आ, ना सारी गलती होगी, पूरा का पूरा नंबर पैड लॉक हो जाता है। फिर उसके बाद आपने नाम सुना होगा स्क्रॉल लॉक। स्क्रॉल लॉक क्या होता है? एक ऐसा फंक्शन होता है जो हम लब-, लगा दें तो कंप्यूटर की स्क्रीन अप डाउन इधर उधर स्क्रॉल नहीं होती है, तो ये लॉक हो जाता है कंप्यूटर। ठीक है जी, ऐसी कीज को बोलते हैं टॉगल कीज। <clears throat> तो हमें दो टाइप की की इतना हो गया, यानी कि चार और पांच, सिक्स आगे। और कंप्यूटर में कीज होती हैं जिनको बोलते हैं नेविगेशन कीज। आप एक बार जब कीबोर्ड देखेंगे तो आपको ये बटन अप डाउन इधर उधर एरो दिखेंगे, इनको बोलते हैं नेविगेशन कीज, इनको बोलते हैं नेविगेशन कीज। ये पीडीएफ आपको हमारी ऐप में पूरा जो मैं पढ़ा रहा हूं पूरा डिटो वही मिलेगा। नेविगेशन कीज का मतलब होता है कौन कौन सी की? नंबर वन एरो कीज। नंबर दो, एक बटन होता है इसको बोलते पेज अप, एक बटन होता है इसको बोलते पेज डाउन। अभी आप ये लिखिए, जब आप एमसीक्यूज करेंगे तो पेपर में आएगा which of the following is modifier key, which of the following is navigation key, which of the following is toggle keys, ऐसे सवाल आएंगे। पेज अप, पेज डाउन। फिर उसके बाद एक बटन आता है, इसको बोलते हैं होम की, होम। फिर <coughs> फिर आएगा एंड। ये सब आगे <clears throat> नेविगेशन कीज में, ठीक है। सिक्स, छह टाइप की की पढ़ ली। सात, देखो जब आप कीबोर्ड देखेंगे सबसे ऊपर आपको एक बटन दिखेगा एस्केप की। सबसे ऊपर क्या आ गया जी? एस्केप की। एस्केप की ये क्या काम करती है? Use to, use to exit from, use to exit from any program. किसी भी प्रोग्राम से एग्जिट होने के लिए, बाहर आने के लिए हम कौन सी की का इस्तेमाल करते हैं? एस्केप की का, ठीक है। उसके बाद और क्या-क्या बटन है यहां पे देखो, यहां पे ये सबसे लंबा बटन है, ये वाला, ये वाला, इसको बोलते हैं स्पेस बार, इसको बोलते हैं, आठवें नंबर पे आ गया जनाब space bar. Space bar, space bar के बारे में आपको क्या पता होना चाहिए? ये हमारे कंप्यूटर की सबसे लंबी की है, लॉन्गेस्ट की। चलिए मैं साइड हो रहा हूं, आप इनको लिखो, आराम से लिखो, ठीक है। होगी जनाब आठ टाइप ऑफ कीज। अब लिखेंगे नाइन्थ, नौवीं की हमारे कीबोर्ड में और कौन सी टाइप की होती है? आ, टैब की हमने, हाँ नहीं पढ़ा, टैब की, टैब की। टेंथ नंबर पे लिखो एंटर की। अब ये टैब की और एंटर की में क्या फर्क है देखो, देखो जनाब, मान लो ये हम कोई फॉर्म भर रहे हैं, फॉर्म पे यहां लिखा हुआ है नेम, यहां लिखा हुआ है रोल नंबर, यहां लिखा हुआ है पेरेंटेज। तो मेरे प्यारे बच्चों, जब आप कोई फॉर्म भरोगे तो कर्सर ब्लिंक करता है ना यहां पे, जब यहां पे कर्सर ब्लिंक कर रहा है, गौर से सुनना, जब यहां कर्सर ब्लिंक कर रहा है, आपने टैब की दबाया तो ये कर्सर यहां से फौरन उठ के यहां आ जाएगा।
ठीक है, कर्सर यहां से उठ के कहां आ जाएगा, यहां पे। तो टैब की क्या करेगी, टैब की करेगी moves cursor, it moves cursor कहां पे, कर्सर टू नेक्स्ट स्पेस। ये कर्सर को अगली स्पेस पे ले जाएगी। अगली स्पेस कौन सी, ये वाली। मगर अगर आप मेरे प्यारे बच्चों यहां पे, यहां पे ये कर्सर है और आपने एंटर का बटन दबा दिया, एंटर आपको यहां ले आएगा। तो एंटर का मतलब होता है ये क्या करेगा, एंटर मूव्स कर्सर कहां, टू नेक्स्ट लाइन। ये कर्सर को मूव करेगा अगली लाइन पे। और एंटर का एक और यूज होता है, enter breaks, enter breaks line या पेज। ये लाइन को भी ब्रेक करेगा और पेज को ब्रेक करेगा। कब, एमएस वर्ड पे। इसके अलावा और मेरे प्यारे बच्चों एक की होती है, टेंथ लिख रहा हूं, एक और की होती है, इसको बोलते हैं प्रिंट स्क्रीन की, इलेवेंथ नंबर पे प्रिंट स्क्रीन की। ये प्रिंट स्क्रीन क्या करती है, ये कैप्चर करेगी, कैप्चर स्क्रीन, स्क्रीन पे जो भी लिखा होता है उसको कैप्चर कर लेगी, स्क्रीनशॉट ले लेगी। यानी कि जैसे देखो, मान लो आपकी मोहब्बत है तो आप उनको बोल रहे हैं जान प्लीज अपना फोटो भेजो, तो वो बोलती नहीं मेरे पास फोटो नहीं है, तो आप बोलते हो नहीं कसम से, कसम से देख के डिलीट कर दूंगा। तो जैसे आपको फोटो भेजा जाता आप फौरन यूं करते हैं, स्क्रीनशॉट लेते हैं, तो वो स्क्रीनशॉट होता कहां, मोबाइल पे। कंप्यूटर पे स्क्रीनशॉट लेने का ये एक फंक्शन होता है प्रिंट स्क्रीन की। ठीक है जनाब, इतना लिखा कि नहीं? अब मैं आपको एक बार रिकॉल करवा देता हूं कि मैंने अभी तक आपको क्या पढ़ाया है। मैं या नहीं नहीं जनाब, हम्म, इसको ना, इसको, इसको, इसको डिलीट कर, फालतू की जो स्लाइड है ना उसको डिलीट कर देता हूं, ताकि जब आपको नोट्स मिले तो नोट्स आपको एकदम खूबसूरत होने चाहिए।
है ना। तो यहां देखो, इस स्लाइड पे देखो, हम ये पढ़ने, पढ़ना है हमने, और मैं आपको इनपुट डिवाइसेस पढ़ा रहा हूं। इनपुट डिवाइसेस में मेरे प्यारे बच्चों मैंने आपको सारी इनपुट डिवाइसेस की ये लिस्ट लिखा दी। अब इन इनपुट डिवाइसेस में अभी तक मैंने आपको पढ़ाया है, अभी तक मैंने आपको सिर्फ कीबोर्ड पढ़ाया है, ठीक है। तो अब मुझे आगे आपको पढ़ाना है माउस। कीबोर्ड पढ़ना है, माउस पढ़ना है और इनके बारे में थोड़ा थोड़ी थोड़ी जानकारी लेनी है, ठीक है। सारा ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद कीबोर्ड हो गया, टाइप ऑफ कीज, ये देखो ना यहां पे ये कीबोर्ड है, एक बार देख लो। ये जो एबीसी वाले नंबर लिखे हैं ये हो गए अल्फाबेटिक कीज, उसके अलावा ये हो गया जी स्पेस बार, ये फंक्शन कीज, ये नंबर कीज और कुछ अलग-अलग कीज हैं जो अब हम धीरे आने वाले एपिसोड्स में पढ़ेंगे। फिर कीबोर्ड के बाद ये कीज हो गई, मैं साइड हो रहा हूं थोड़ा। कीबोर्ड के बाद आगे मेरे प्यारे बच्चों आपको अगले एपिसोड में पढ़ाऊंगा माउस, माउस के बाद पढ़ाऊंगा टच स्क्रीन, टच स्क्रीन के बाद हम पढ़ेंगे ये, ये क्या है, टच स्क्रीन के बाद हम पढ़ेंगे ये स्टाइलस वगैरह ये सब। फिर हम पढ़ेंगे, हाँ सॉरी, ये हम पढ़ेंगे ओसीआर, ये हम पढ़ेंगे ओएमआर, फिर हम पढ़ेंगे बीसीआर, बारकोड रीडर ना, ये बारकोड रीडर है। फिर हम पढ़ेंगे क्यूआर, ये सब चीजें। फिर हम पढ़ेंगे जॉयस्टिक। ऐसे करके ये मैं फिर आपको इनपुट डिवाइसेस पढ़ा दूंगा। इनपुट डिवाइसेस के बाद मैं आपको पढ़ाऊंगा processing devices, output devices, storage devices, ठीक है। तो आज का एपिसोड इतना ही रखते हैं। Thank you, God bless you.